Hello guys, welcome to our YouTube channel Study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्जाम के रिगार्डिंग आज मैं आप सभी के लिए उत्तराखंड के रिवीजन क्लास लेके आई हूं। देखिए, आज की ये क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है और इस क्लास में हम उत्तराखंड के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज के इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं तो आप कोई ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो देखिए, गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? वर्ष 1960 में। देखिए, सत्रह नवंबर सत्रह नवंबर 1960 में नेहरू जी ने पंतनगर में देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय जो है इसकी स्थापना की थी। और पंतनगर विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे पूछे जा सकते हैं, तो एंथोनी पार्कर स्टीवेंसन पंतनगर विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति थे। और वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में इस विश्वविद्यालय का नाम बदलकर गोविंद वल्लभ पंत के नाम पर रखा गया। इस कृषि विश्वविद्यालय का नाम बदलकर क्या रखा गया? गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय रखा गया। अगला क्वेश्चन है आपका, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो देखिए, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय ये कहाँ पर स्थित है? ये है आपके हरिद्वार में। ये आपको याद रखना है, हरिद्वार में स्थित है गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय। तो देखिए, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की जो स्थापना है ये वर्ष 1900 ईस्वी में कहाँ पर हुई थी? पंजाब में। पंजाब में इसकी स्थापना वर्ष 1900 ईस्वी में हुई थी। और गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय को 2 मार्च 1902 को कहाँ स्थानांतरित किया गया? हरिद्वार स्थानांतरित किया गया। तो पंजाब में इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1900 में और पंजाब से हरिद्वार इसे वर्ष 1902 ईस्वी में स्थानांतरित किया गया। और गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? स्वामी श्रद्धानंद। ये आपको याद रखना है, स्वामी श्रद्धानंद गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय के संस्थापक थे। और गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय को वर्ष उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हीरक जयंती के दिन विश्वविद्यालय का दर्जा मिला था। तो ये आप ध्यान रखेंगे, उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हीरक जयंती के दिन इसे विश्वविद्यालय का दर्जा मिला। अगला क्वेश्चन है आपका, राजकीय वेधशाला की स्थापना कहाँ की गई है? तो देखिए, राजकीय वेधशाला जो है इसकी स्थापना की गई है आपके नैनीताल जनपद में। अगला क्वेश्चन है आपका, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान ये आपके कहाँ पर स्थित है? रुड़की में स्थित है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब हुई पूछा जाए तो 1947 याद रखिए, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में रुड़की में केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान की स्थापना हुई और इसे उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में संस्थान बनाया गया। और इसके अलावा देखिए भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान भी आपका रुड़की में स्थित है। और आपसे पूछा जाए कि भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब हुई तो वर्ष 1928 ईस्वी में भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान की स्थापना हुई जो कि रुड़की में स्थित है। और इसके अलावा देखिए बंगाल सैपर्स एंड माइनर्स की स्थापना भी रुड़की में की गई। कब की गई? 1853 में। सभी पॉइंट्स आपके इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है Shri Guru Ram Rai institute of technology की स्थापना कहाँ हुई? तो देखिए Shri Guru Ram Rai institute of technology इसकी स्थापना कहाँ पर की गई? इसकी स्थापना की गई देखिए देहरादून में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका उत्तराखंड सचिवालय का नाम रखा गया है। तो देखिए उत्तराखंड सचिवालय जो है इसका नाम क्या रखा गया है? अटल सचिवालय रखा गया है। अगला क्वेश्चन है राज्य की साइंस सिटी कहाँ पर स्थित है? तो देखिए राज्य की जो साइंस सिटी है ये आपके है देहरादून में। अगला क्वेश्चन है फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून की स्थापना कब हुई? तो देखिए फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून की स्थापना कब हुई? 1878 में, ये आपको याद रखना है। देखिए देश के प्रथम वन विद्यालय की स्थापना हुई 1878 में फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून के नाम से। और इसके गठन की सलाह किसने दी थी? ब्रिटिश ब्रैंडिस ने इसकी गठन की सलाह दी थी। वर्ष अठारह सौ चौरासी ईस्वी में इसका नाम बदलकर इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल रखा गया और वर्ष 1906 ईस्वी में अनुसंधान कार्य के साथ जोड़ते हुए इसका नाम इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट रखा गया और स्वतंत्रता के बाद इसका नाम इंडियन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट हो गया। तो ये ध्यान रखेंगे। और इसे एफआरआई जो है इसको डीम्ड विश्वविद्यालय कब घोषित किया गया ये भी पूछा जा सकता है। तो देखिए यूजीसी ने एफआरआई को वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में डीम्ड विश्वविद्यालय घोषित किया। और इसका एफआरआई जो है इसके मुख्य गेट का नाम क्या है ये अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ब्रैंडिस गेट याद रखिएगा, आई के गेट का नाम है ब्रैंडिस गेट। अगला क्वेश्चन है आपका राज्य शैक्षणिक एवं अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? तो देखिए राज्य शैक्षणिक एवं अनुसंधान परिषद ये आपके है कहाँ पर? देहरादून में, ये आपको याद रखना है। और आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है पहले, भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब हुई? तो देखिए भारतीय सर्वेक्षण विभाग जो है इसकी स्थापना सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में बंगाल में हुई, जिसका मुख्यालय द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान वर्ष 1942 को बंगाल से कहाँ स्थानांतरित किया गया? देहरादून में स्थानांतरित किया गया। तो ये भी आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट है और इसको ध्यान रखिएगा।
और उत्तराखंड भाषा संस्थान जो है ये भी आपका देहरादून में ही स्थित है। 24 फरवरी 2010 में उत्तराखंड भाषा संस्थान की स्थापना हुई देहरादून में। इसके अलावा उत्तराखंड हिंदी अकादमी की स्थापना भी देहरादून में की गई। कब की गई? वर्ष 2009 में। सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अगला क्वेश्चन है, वुड स्टॉक स्कूल कहाँ पर स्थित है? देखिए वुड स्टॉक स्कूल जो है ये आपके कहाँ पर स्थित है? देखिए वुड स्टॉक स्कूल स्थित है मसूरी में और इसकी स्थापना कब की गई? 1901 ईस्वी में वुड स्टॉक स्कूल की स्थापना मसूरी में की गई। और सेंट जॉर्ज विद्यालय भी आपका मसूरी में ही स्थित है और अठारह सौ तिरपन में इसकी स्थापना की गई थी। इसके अलावा देखिए मसूरी में इंटरनेशनल स्कूल भी है। 1984 से मसूरी में इंटरनेशनल स्कूल है, इसको ध्यान रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो देखिए राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान इसकी स्थापना कहाँ पर की गई है? देहरादून में इसकी स्थापना की गई है राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान की। और कब इसकी स्थापना की गई ये भी पूछा जा सकता है। तो देखिए 1943 याद रखिए, राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान की स्थापना 1943 ईस्वी में कहाँ पर की गई? देहरादून में की गई थी। अगला क्वेश्चन है आपका, श्रीनगर में मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब हुई? तो देखिए श्रीनगर में मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? वर्ष 2008 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, देव संस्कृति विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो देखिए देव संस्कृति विश्वविद्यालय है आपका कहाँ? हरिद्वार में। अगला क्वेश्चन है, विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान के संस्थापक कौन थे? तो देखिए पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान इसके संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक थे बोसी सेन। याद रखेंगे बोसी सेन इसके संस्थापक थे। और कहाँ पर स्थित है विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो देखिए विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान जो है ये आपके कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा जनपद में। अल्मोड़ा में कटारमल के पास स्थित है। और इसकी स्थापना कब की गई? वर्ष 1924 में डॉक्टर बोसी सेन के द्वारा इसकी स्थापना की गई। और विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला भारतीय कृषि अनुसंधान पूसा की एक पर्वतीय इकाई है। और विवेकानंद कृषि पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला द्वारा खोजे गए मटर की किस्म B L zero three, B L zero three और सोयाबीन की किस्म B L fifty two है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लोक संस्कृति संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो देखिए लोक संस्कृति संग्रहालय ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपके नैनीताल जनपद में। जन, जनपद पूछा जाए तो नैनीताल जनपद में हो जाएगा। और आपके भीमताल, नैनीताल जनपद के भीमताल खुटानी में लोक संस्कृति संग्रहालय स्थित है। आप कमेंट करके बताइए लोक संस्कृति संग्रहालय जो है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, राज्य प्राविधिक शिक्षा एवं परीक्षा परिषद कहाँ स्थित है? तो देखिए राज्य प्राविधिक शिक्षा एवं परीक्षा परिषद ये है आपके कहाँ पर? रुड़की में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, देव संस्कृति विश्वविद्यालय के कुलाधिपति कौन थे? तो देखिए देव संस्कृति विश्वविद्यालय के कुलाधिपति कौन थे? प्रणव पंड्या। अगला क्वेश्चन है आपका, Jim Corbett national park museum कहाँ पर स्थित है? तो Jim Corbett national park museum बताना है, तो ये कहाँ पर स्थित है? काला ढूंगी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका, नैन सिंह रावत माउंटेनियरिंग संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो देखिए पंडित नैन सिंह रावत माउंटेनियरिंग संस्थान ये आपके कहाँ पर स्थित है? पिथौरागढ़ में। अगला क्वेश्चन है, बिरला मन, विद्या मंदिर कहाँ पर स्थित है? बिरला विद्या मंदिर है आपके नैनीताल में। अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन है देखिए गोविंद वल्लभ पंत का जन्म कब हुआ था? तो देखिए गोविंद वल्लभ पंत का जन्म कब हुआ था? 1887 में। कहाँ पर हुआ था, किस जनपद में, आप कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए उत्तराखंड में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान स्थित है आपके कहाँ पर? सुमाड़ी में। अगला क्वेश्चन है, प्रद्युम्न शाह की मृत्यु कब हुई थी? प्रद्युम्न शाह की मृत्यु हुई थी वर्ष 1804 ईस्वी में खुड़बुड़ा के मैदान में प्रद्युम्न शाह वीरगति को प्राप्त हुए थे। अगला क्वेश्चन है, सुरकंडा देवी मेला किस जनपद में लगता है? तो देखिए सुरकंडा देवी का जो मेला है ये आपके किस जनपद में? टिहरी जनपद में लगता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? राज्य विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे प्रकाश पंत। अगला क्वेश्चन है, रहस्यमयी झील के रूप में किसे जाना जाता है? तो देखिए रहस्यमयी झील के रूप में जाना जाता है किसे? रूपकुंड को, और इसे कंकाली ताल भी कहा जाता है। और क्योंकि यहाँ पे हजारों कंकाल पाए गए हैं इसलिए इसको कंकाली ताल भी कहा जाता है। और रूपकुंड को दुनिया की नज़र में लाने का श्रेय किसे जाता है? तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है, तो स्वामी प्रणवानंद याद रखें। अगला क्वेश्चन है आपका, राज्य का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है। तो देखिए राज्य का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? चंपावत जिला। अगला क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का प्रारंभिक नाम क्या था? तो देखिए जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इसका प्रारंभिक नाम क्या था? हेली नेशनल पार्क। ये ध्यान रखेंगे, कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है ये देश व एशिया का पहला नेशनल पार्क है। और कॉर्बेट नेशनल पार्क का गठन कब हुआ? वर्ष 1936 ईस्वी में। इसका पहले नाम हेली नेशनल पार्क था। और देखिए स्वतंत्रता के बाद कॉर्बेट नेशनल पार्क का नाम क्या रखा गया? रामगंगा नेशनल पार्क रखा गया। और वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में प्रकृति प्रेमी जिम कॉर्बेट के नाम पर इस उद्यान का नाम पड़ा। और कितना क्षेत्रफल इसका है? 520 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में कॉर्बेट नेशनल पार्क फैला हुआ है। इसके अलावा देखिए कॉर्बेट नेशनल पार्क नवंबर 1973 को देश का पहला टाइगर रिजर्व बना।
और इस पार्क के किनारे कौन सी नदी बहती है? पूर्वी रामगंगा नदी। तो सभी क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, रिलेट करके आयोग कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान की अगर हम बात करें तो कहाँ पर ये स्थित है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा देहरादून में। भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान यानी कि आई I R S, ये देहरादून में कहाँ पर स्थित है? हाथी बड़कला में, देहरादून के हाथी बड़कला में स्थित है, इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय पशु अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो देखिए, भारतीय पशु अनुसंधान संस्थान है आपके नैनीताल जनपद के मुक्तेश्वर में, और इसकी स्थापना पूछी जाए कब हुई तो 1893, अठारह सौ तिरानवे याद रखिए, रखिएगा। भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान की स्थापना मुक्तेश्वर में अठारह सौ तिरानवे में की गई, और इसके निर्माण का जो श्रेय है ये किसको दिया जाता है? एल्फ्रेड लिंगार्ड को। और इसका सर्वप्रथम नाम इंपीरियल बैक्टीरियोलॉजिकल लेबोरेटरी था, और वर्ष 1925 ईस्वी में इसका नाम बदल कर क्या कर दिया गया? Imperial institute of veterinary research. और देखिए, एल्फ्रेड लिंगार्ड ने यहाँ पर घोड़ों व गौ पशुओं में होने वाला जो सर्रा रोग है, तो सर्रा रोग पर यहाँ पर शोध किया था एल्फ्रेड लिंगार्ड ने। और रानीखेत रोग के टीके का आविष्कार भी इसी सेंटर में हुआ था, भारतीय पशु अनुसंधान संस्थान। तो आपसे पूछा जा सकता है कि रानीखेत रोग के टीके का जो आविष्कार है वो कहाँ पर किया गया, तो कहाँ पर किया गया? भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान में। ये आपको याद रखना है, जो कि आपके मुक्तेश्वर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका, अल्मोड़ा अखबार पर प्रतिबंध कब लगाया गया? तो देखिए, अल्मोड़ा अखबार पर कब प्रतिबंध लगाया गया ये बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा अप्रैल 1918 में। अप्रैल 1918 ईस्वी में अल्मोड़ा अखबार पर प्रतिबंध लगा था। और देखिए, कब प्रकाशित हुआ यह अखबार? 1871 ईस्वी में। और अल्मोड़ा अखबार के प्रथम संपादक कौन थे? बुद्धि वल्लभ पंत थे। अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में अल्मोड़ा अखबार के प्रथम संपादक पूछे जा सकते हैं, तो कौन थे? बुद्धि वल्लभ पंत थे। अगला क्वेश्चन है, मसूरी सीजन पत्रिका का प्रारंभ कब हुआ? तो देखिए, मसूरी सीजन जो पत्रिका है इसका प्रारंभ हुआ वर्ष अठारह सौ बहत्तर में। अगला क्वेश्चन है आपका, हिमालय क्रांतिकाल का प्रारंभ कब हुआ? हिमालय क्रांतिकाल का प्रारंभ हुआ 1875 में। अगला क्वेश्चन है, टिहरी रियासत में पहला मुद्रालय कब खोला गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टिहरी रियासत में पहला मुद्रालय खोला गया वर्ष 1901 में। अगला क्वेश्चन है आपका, गैरसैंण विधानसभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो देखिए, गैरसैंण विधानसभा की प्रथम बैठक हुई थी 9 से 11 जून 2014 को। अगला देखेंगे, भराड़ी सैंण विधानसभा भवन का शिलान्यास कब हुआ था? तो भराड़ी सैंण विधानसभा का जो शिलान्यास है ये कब हुआ था? 14 जनवरी 2013 को। अगला क्वेश्चन है आपका, बद्रीदत्त पांडे ने गढ़वाल का अभिमन्यु कहा था। देखिए, बद्रीदत्त पांडे जो हैं इन्होंने गढ़वाल का अभिमन्यु कहा था किसे? श्रीदेव सुमन को। अगला क्वेश्चन है, मध्य हिमालय एवं शिवालिक के बीच के क्षेत्र को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए मध्य हिमालय और शिवालिक के बीच का जो क्षेत्र होता है इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है दून कहा जाता है। मध्य हिमालय पर शिवालिक श्रेणी के बीच पाए जाने वाली जो क्षैतिज व चौरस घाटियां होती हैं इनको कहा जाता है दून। और देखिए पूर्वोत्तर भाग में दून घाटियों को क्या कहा जाता है ये भी पूछा जा सकता है। तो पूर्वोत्तर भाग में जो दून घाटियां होती हैं इन्हें द्वार कहा जाता है। और दून घाटियों की औसत ऊंचाई 350 से लेकर 750 मीटर तक होती है। और राज्य का सबसे बड़ा दून कौन सा है पूछा जाए तो राज्य का सबसे बड़ा जो दून है ये है आपका देहरादून। और इसकी लंबाई कितनी है? पिछहत्तर किलोमीटर। पिछहत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई है। चौड़ाई 24 से लेकर 32 किलोमीटर है। 24 से 32 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। और इसके अलावा पतली और कोटा नामक दून कहाँ पर स्थित है ये भी पूछा जा सकता है, तो नैनीताल जिले में ये स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका, कश्मीर में बुग्यालों को क्या कहा जाता है? तो देखिए कश्मीर में बुग्यालों को कहा जाता है क्या? मर्ग। अगला क्वेश्चन है, गोविंद घाट किसके संगम पर है? देखिए गोविंद घाट है लक्ष्मण गंगा और अलकनंदा नदियों के संगम पर। अगला क्वेश्चन है, राज्य महिला आयोग की पहली अध्यक्ष कौन थी? देखिए राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष थी कौन? संतोष चौहान। अगला क्वेश्चन है, कुंभ मेला किस तिथि से प्रारंभ होता है? देखिए कुंभ मेला जो होता है ये किस तिथि से? मकर संक्रांति से प्रारंभ होता है। अगला क्वेश्चन है, नंदा देवी पर्वत फतह करने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो देखिए नंदा देवी पर्वत फतह करने वाली प्रथम महिला बतानी है तो कौन थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा देखिए हर्षवंती बिष्ट। हर्षवंती बिष्ट का संबंध किस जनपद से है आप कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, पीतल नगरी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है किस शहर को? अल्मोड़ा नगर को। और ताम्र नगरी के नाम से भी जाना जाता है इसे। अगला क्वेश्चन है, राज्य की कितने प्रतिशत जनसंख्या कार्यशील है? तो देखिए राज्य की अड़तीस दशमलव तीन नौ प्रतिशत जो जनसंख्या है ये क्या है? कार्यशील है। अगला देखेंगे, गौरा देवी को वृक्ष मित्र पुरस्कार कब दिया गया? तो देखिए गौरा देवी को वृक्ष मित्र पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया ये बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वर्ष उन्नीस सौ छियासी में। वर्ष उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में गौरा देवी को वृक्ष मित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखिए गौरा देवी का जन्म कहाँ पर हुआ था? चमोली जनपद के लाता गांव में इनका जन्म हुआ था। और गौरा देवी चमोली के रैणी गांव में वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में हुए चिपको आंदोलन की सूत्रकर्ता थी। गौरा देवी के साथ गांव की 21 महिलाओं ने वृक्ष कटाव को रोकने के लिए चिपको आंदोलन शुरू किया था। ये आपको याद रखना है। और इन्हें वर्ष उन्नीस सौ छियासी में वृक्ष मित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है आपका, झूला देवी मंदिर किस स्थान में है? तो देखिए झूला देवी मंदिर जो है ये आपके कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा जनपद के रानीखेत में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राज्य का पहला जागर महाविद्यालय कहाँ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए राज्य का पहला जागर महाविद्यालय है आपके कहाँ पर? श्रीनगर में। अगला क्वेश्चन है, पंचाचूली पर्वत कहाँ पर स्थित है? पंचाचूली पर्वत है आपके पिथौरागढ़ जनपद में। अगला क्वेश्चन है आपका, शहीद वतन पिथौरागढ़ पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए शहीद वतन पिथौरागढ़ पुस्तक के लेखक है राजेश मोहन उप्रेती। अगला क्वेश्चन है, नैनीताल नगर पालिका के पहले भारतीय अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए नैनीताल नगर पालिका के पहले भारतीय अध्यक्ष थे मोहनलाल शाह। अगला क्वेश्चन है आपका, जमरानी बांध का शिलान्यास कब किया गया? तो देखिए जमरानी बांध का शिलान्यास किया गया वर्ष 1976 में। किस नदी पर बनी है जमरानी बांध परियोजना? आप कमेंट करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन है, व्यास सम्मान प्राप्त राज्य के प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो देखिए व्यास सम्मान प्राप्त राज्य के प्रथम व्यक्ति कौन थे? रमेश चंद्र शाह। आप सभी को ये सेशन पसंद आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। अगला क्वेश्चन है, बद्रीनाथ का अंगरक्षक देवता किन को माना जाता है? तो देखिए बद्रीनाथ का अंगरक्षक देवता माना जाता है किसे? क्षेत्रपाल को। अगला क्वेश्चन है, केदारनाथ का अंगरक्षक देवता किन्हें माना जाता है? तो देखिए केदारनाथ के अंगरक्षक देवता है भैरव देवता। अगला क्वेश्चन है, राज्य का दानवीर कर्ण किसे कहा जाता है? तो देखिए राज्य का दानवीर कर्ण कहा जाता है किसे? घनानंद खंडूरी को। अगला क्वेश्चन है, उत्तर की द्वारिका के नाम से जाना जाता है, उत्तर की द्वारिका के नाम से जाना जाता है सेम मुखेम। तो सेम मुखेम किस जनपद में स्थित है? आप कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल क्वीन के नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिए गढ़वाल क्वीन के नाम से जाना जाता है नीलकंठ पर्वत। अगला क्वेश्चन है, कालिदास के किस ग्रंथ में कनखल का उल्लेख मिलता है? तो देखिए कनखल जो है ये आपके हरिद्वार में स्थित है और कालिदास के किस ग्रंथ में कनखल का उल्लेख? ऋतु संहार में कनखल का उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल बनने वाले उत्तराखंड के प्रथम व्यक्ति। तो देखिए राज्यपाल बनने वाले उत्तराखंड राज्य के प्रथम व्यक्ति कौन थे? बी डी पांडे थे। अगला क्वेश्चन है आपका, झिलमिल ताल किस जनपद में स्थित है? तो देखिए झिलमिल ताल अक्सर पूछा जाता है, तो ये किस जनपद में स्थित है बताना है आपको। झिलमिल ताल जो है ये आपके कहाँ पर स्थित है? चंपावत जनपद में, ये आपको याद रखना है। और इसके अलावा देखिए श्यामला ताल भी पूछा जाता है। श्यामला ताल भी आपके कहाँ पर? चंपावत जिले में स्थित है और श्यामला ताल के तट पर विवेकानंद आश्रम स्थित है और यहीं पर श्यामला ताल के तट पर झूला मेला लगता है और आपका झिलमिल ताल भी है आपके चंपावत में ही। अगला क्वेश्चन है, देवसारी जल विद्युत परियोजना किस नदी पर निर्माणाधीन है? तो देवसारी जल विद्युत परियोजना है आपकी किस नदी पर? पिंडर नदी पर। अगला क्वेश्चन है, भुवनेश्वरी महिला आश्रम कहाँ पर स्थित है? तो देखिए भुवनेश्वरी महिला आश्रम बताना है कहाँ पर स्थित है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा अंजनी सैन में। ये ध्यान रखेंगे, अंजनी सैन में भुवनेश्वरी महिला आश्रम स्थित है। और किस जनपद में स्थित है पूछा जाए, अंजनी सैण कहाँ पर है? टिहरी गढ़वाल में है, इसको ध्यान रखेंगे, टिहरी गढ़वाल में स्थित है आपका अंजनी सैण। तो यहीं पर भुवनेश्वरी महिला आश्रम स्थित है और इस आश्रम की स्थापना कब हुई थी? 1977, याद रखेंगे 1977 में स्वामी मन मंथन ने इसकी स्थापना की थी। स्वामी मन मंथन 1964 में कहाँ से आए थे? केरला से आए थे, केरल के थे, ये केरला से आए हुए थे। और भुवनेश्वरी महिला आश्रम का ध्येय वाक्य क्या है ये भी पूछा जा सकता है। तो खुशहाल बच्चा, खुशहाल परिवार और खुशहाल समाज इसका ध्येय वाक्य है। अगला क्वेश्चन है आपका, किस पंच केदार के कपाट 12 महीने खुले रहते हैं? तो कौन सा ये पंच केदार है जिसके कपाट 12 महीने खुले रहते हैं? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कल्पेश्वर नाथ। ये पंच केदार कौन सा है? कल्पेश्वर नाथ है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। और कल्पेश्वर नाथ किस जनपद में स्थित है ये आपको बताना है। जिन लोगों को आंसर आ रहा है जल्दी से आप सभी लोग कमेंट कीजिए कमेंट सेक्शन में। तो देखिए कल्पेश्वर नाथ की बात करें तो ये कहाँ पर? चमोली जनपद में स्थित है। और पंचम केदार में भगवान शिव की जटाओं की पूजा होती है। कल्पेश्वर नाथ कौन सा केदार है? पंचम केदार है। और यहाँ पर भगवान शिव के जटाओं की पूजा की जाती है कल्पेश्वर या कल्पनाथ में। और देखिए कल्पेश्वर नाथ के कपाट पूरे वर्ष खुले रहते हैं और एकमात्र केदार है जहाँ पर स्थानीय लोग पुजारी होते हैं। तो कल्पनाथ या कल्पेश्वर नाथ में पुजारी कौन होते हैं पूछा जा सकता है, या एकमात्र केदार जहाँ पर स्थानीय लोग पुजारी होते हैं कौन सा केदार है पूछा जा सकता है। तो ये है पंचम केदार कल्पेश्वर नाथ और चमोली के उर्गम घाटी में स्थित मंदिर है ये, इसको ध्यान रखेंगे। कल्पेश्वर नाथ के समीप एक कुंड भी स्थित है जिसका नाम क्या है? कलेवर कुंड। अगला क्वेश्चन है आपका, गौरा पंत को शिवानी नाम किस किनके द्वारा दिया गया? तो देखिए गौरा पंत को शिवानी नाम किसके द्वारा दिया गया? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, रानीखेत की स्थापना कब हुई? तो देखिए रानी रानीखेत की स्थापना हुई थी अठारह सौ उनहत्तर में। अठारह सौ उनहत्तर में रानीखेत की स्थापना हुई। और रानीखेत अल्मोड़ा जिले में एक पर्यटक स्थल है और यहाँ पर यह झूला देवी पर्वत श्रृंखलाओं में स्थित है। और रानीखेत को पहले पहले झूला देव और आकलैंड हिल्स के नाम से जाना जाता था। और रानीखेत किस नदी के तट पर स्थित है पूछा जाए तो गगास गाड़ गगास गाड़ के तट पर स्थित है रानीखेत। और 1948 से कुमाऊं रेजिमेंट का जो मुख्यालय है वो रानीखेत में स्थित है। चलिए अगला देखेंगे, पहला राज्य का पहला योग ग्राम कौन सा था? तो देखिए राज्य का पहला योग ग्राम था पावलिया ग्राम। अगला क्वेश्चन है, सुमित्रा नंदन पंत की कुमाऊनी कविता है, तो ये कविता है बुरुंस। अगला क्वेश्चन है, महाभारत में कुणिंद शासकों को, को क्या नाम मिलता है? देखिए महाभारत में कुणिंद शासकों को कहा जाता है क्या? द्विज श्रेष्ठ।